पूरे दिल्ली में हम 380 झीलें बना रहे हैं, लेक्स। दिल्ली धीरे धीरे झीलों का शहर कहलाएगा। पूरी दिल्ली के अंदर आप जहां भी जाओगे आपको झीलें दिखाई देंगी, खूबसूरत आसपास लैंडस्केपिंग दिखाई देगी। अभी जितनी झीलें, 26 झीलें बन के तैयार हो गई हैं।
नमस्कार, मैं हूं जयेश और आप देख रहे हैं the pamphlet. ये बयान इसी वर्ष पर्यावरण दिवस के मौके पर केजरीवाल सरकार के मंत्री सौरभ भारद्वाज द्वारा शेयर किया गया था। अब arvind kejriwal की लाइन आप याद रखिए कि पूरे दिल्ली में हम 380 झीलें बना रहे हैं, 26 झीलें बनकर तैयार हो चुकी हैं। सुनकर किसी को भी लगेगा कि दिल्ली का तो कायाकल्प हो गया। आप में से कुछ लोग ये सोचने पर विवश हो जाएंगे कि एक शहर में 380 झील, ऐसे में सवाल उठता है कि किसी वाटर बॉडी को झील कहने का क्या मापदंड होता होगा। एक झील का साइज तालाब से तो बड़ा ही होना चाहिए। ऐसे में दिल्ली में 380 झीलें बनाई तो जाएंगी, लेकिन कहाँ बनाई जाएंगी, कैसे बनाई जाएंगी, उनके बनाने के लिए कितनी जगह है, आदि आदि जैसे सवाल उठते हैं। चलिए आज हम केजरीवाल जी के इस दावे की पड़ताल करते हैं। दरअसल वर्ष 2018 में दिल्ली में City of Lakes नामक एक प्रोजेक्ट शुरू किया गया था। प्रोजेक्ट की आधिकारिक वेबसाइट के मुताबिक पहले चरण में 250 वाटर बॉडीज यानी छोटे तालाब, झील या अन्य पानी के स्रोत, ऐसे कुल मिलाकर 250 वाटर बॉडीज और 15 झीलों को आइडेंटिफाई किया गया था और इनका जीर्णोद्धार किया जाना था। यानी नई झीलें बनकर तैयार नहीं हो रही थी, बल्कि पुरानी झीलों पर ही काम करना था। तो फिर केजरीवाल सरकार किन 380 झीलों को बनाने की बात कर रही है? अगर आप आज यानी जुलाई में दिल्ली सरकार के इन आंकड़ों को देखते हैं तो इनके अनुसार 380 वाटर बॉडीज़ का जीर्णोद्धार हो चुका है और 26 नई झीलें बनकर तैयार हो चुकी हैं। जबकि सिर्फ 3 माह पहले ही 19 मार्च को arvind kejriwal कह रहे थे कि 26 झीलों पर काम शुरू हो चुका है और हमें 380 वाटर बॉडीज़ वापस लानी है। यानी सिर्फ 3 महीने में ही इतना बड़ा कार्य हो गया। अभी जून में तो केजरीवाल का बयान आपने सुना ही, जिसमें उन्होंने नए आंकड़े फेंक दिए और कहा कि 380 झीलें बना रहे हैं, 26 झीलें बनकर तैयार हो चुकी हैं। सच ये है कि केजरीवाल एक सामान्य सा कार्य कर रहे हैं जिसमें पुराने छोटे तालाब, वेटलैंड, झीलों का जीर्णोद्धार किया जा रहा है। इस प्रकार से माहौल बनाया जा रहा है जैसे दिल्ली में नई बड़ी-बड़ी झीलें बनाई जा रही हैं, और जो नई झीलें बनाई भी जा रही हैं उनकी सच्चाई क्या है वो भी आपको बताते हैं। वर्ष 2018 में arvind kejriwal ने ट्वीट कर बिल्कुल यही घोषणा की थी कि दिल्ली झीलों का शहर होगा। तब इसके लिए 453 करोड़ रुपए जारी किए गए थे और एक सौ उनसठ झीलों के पुनरुद्धार की बात की गई थी। पहले चरण का कार्य जून 2021 तक पूरा होना था, फिर अगला चरण जनवरी 2022 और दिसंबर 2022 तक इस प्रोजेक्ट को पूरा किया जाना था। लेकिन 6 वर्ष होने को हैं और हाथ में क्या है, सिर्फ घोषणा कि दिल्ली झीलों का शहर होगा। अब रोहिणी लेक का उदाहरण देखिए, इसके लिए दिल्ली सरकार द्वारा सबसे अधिक प्रचार किया गया। मई 2022 में satyendra jain कहते हैं कि 8 महीने में यह कंप्लीट हो जाएगी, लेकिन एक वर्ष से अधिक बीत जाने पर भी इसका कार्य पूरा नहीं हुआ है।
प्रचार जोरों शोरों से बड़ी बड़ी वीडियो दिखाकर किया गया, लेकिन सच्चाई बताने के लिए न arvind kejriwal के पास कुछ है और न आम आदमी पार्टी के पास। इसलिए रोहिणी लेक के निर्माण कार्य की जो तस्वीर arvind kejriwal जून 2022 में दिखा रहे थे, उनकी पार्टी निर्माण कार्य के प्रचार के लिए फरवरी 2023 में भी उसी एक तस्वीर को दिखा रही है। इससे तो यही लगता है कि महीनों से कुछ काम हुआ ही नहीं है। फिर आती है भलस्वा लेक। इस झील का जीर्णोद्धार का कार्य एलजी ने करवाया और आम आदमी पार्टी ने इसे भी अपनी कार्यों की सूची में जोड़ दिया। एलजी सचिवालय ने इसे दुर्भाग्यपूर्ण बताते हुए कहा था कि उपराज्यपाल वी के सक्सेना ने पिछले साल 15 अक्टूबर को भलस्वा झील का दौरा किया था और उसमें दयनीय स्थिति पाए जाने के बाद उन्होंने डीडीए को झील को अपने कब्जे में लेने का निर्देश दिया था। वास्तव में तभी से सफाई का काम शुरू हुआ। अब आप खुद सोचिए कि वर्ष 2018 में जिस प्रोजेक्ट की घोषणा तामझाम से की गई और चार सौ तिरपन करोड़ रुपए जारी कर दिए गए, उसी प्रोजेक्ट में आने वाली झील की दयनीय हालत अक्टूबर 2022 तक सेम बनी हुई और एलजी ने अपने दौरे के बाद उसे डीडीए से कहकर उसका उद्धार करवाया था। अब इसी City of Lakes प्रोजेक्ट में एक शाहदरा ड्रेनेज को साफ करने का प्रोजेक्ट भी शामिल है। तत्कालीन इरिगेशन मिनिस्टर satyendra jain 2021 में बयान देते हैं कि अगले एक साल में पूरा हो जाएगा, लेकिन आज दो वर्ष बाद यह भी पूरा नहीं हुआ है। इसको लेकर भी दिल्ली सरकार द्वारा बड़ी-बड़ी बातें हुई थी कि चारों तरफ हरियाली होगी, लोगों के लिए घूमने के लिए जगह बनाई जाएंगी। खैर जाने दीजिए, जो arvind kejriwal स्कूल, अस्पताल, बस और यहाँ तक कि शराब पर भी झूठ बोल सकते हैं, वे झीलों को लेकर तो झूठ बोल ही सकते हैं। जो arvind kejriwal दिल्ली को 380 झीलों का शहर बनाने की बात कर रहे हैं, उन्हें पिछले आठ वर्षों में लगातार खत्म होती यमुना नदी क्यों नहीं नजर आती है? वही यमुना नदी जो उत्तराखंड से शुद्ध जल लेकर निकलती है और झीलों के शहर तक आते आते झाग से भर जाती है। शायद इसमें से झाग का एक बड़ा हिस्सा केजरीवाल के प्रचार तंत्र से भी निकलता है। 380 झीलों के दावे और उसके सच पर आपका क्या मानना है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए the pamphlet.